हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I am Piyush Gupta, chartered accountant. So अभी ना हम ये देख रहे हैं कि Tally ERP 9 और tally prime दोनों के बीच में एक ओवरऑल चेंज क्या है और tally prime के अंदर क्या कंटेंट होता है, जो हमारा टैली सर्टिफिकेशन कोर्स है वो कैसे डिफरेंट होने वाला है और उसमें क्या-क्या हम बहुत अच्छे से समझने वाले हैं, तो वो सारी चीज़ें हम आज अभी डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले Tally ERP 9, Tally ERP 9 ऐसा कुछ लुक आता था, ग्रीनिश लुक था, एकदम बिल्कुल डिफरेंट सा, मतलब बहुत टाइम से ये चला आ रहा था सॉफ्टवेयर, तो इतने टाइम से था। इसमें यहाँ पे फीचर्स भी ना अभी मतलब ये मैं कहूँगा कि लगभग लगभग इसको more than I think ten years हो गए हैं, और वैसे तो ये फिफ्टीन ईयर्स से पुराना हो गया जो इसका यूजर इंटरफेस है। Tally ERP 9 से पहले मतलब जो था 7.2 के बाद इनका पूरा लुक ऐसे ही चला रहा है। यहाँ पे फंक्शंस हैं, फंक्शंस भी आपके लिमिटेड हैं, उतने ज़्यादा ऑप्शंस नहीं है, और फीचर्स आज से 15 साल पहले के हिसाब से डिजाइन थे। ओवर द टाइम थोड़ा थोड़ा इंप्रूवमेंट हुआ है, बट नॉट दैट मच. ये है tally prime, बिल्कुल क्लासिकल एकदम डिफरेंट लुक। यहाँ पे अभी आप देख रहे हैं ना Tally ERP 9, इधर कितने सारे ऑप्शंस आ रहे हैं लेफ्ट राइट साइड में हमारे, ठीक है। और यहाँ पे अभी बिल्कुल लुक ही उन्होंने चेंज कर दिया, अंदर के फंक्शन सारे चेंज हो गए। गो टू, गो टू में अभी अगर मैं देखता हूँ तो यहाँ पे शो मोर या आपके बैलेंस शीट ओपन करने का, प्रॉफिट एंड लॉस ओपन करने का, final account reports, ratio analysis, trial balance, cash flow statement का पूरा मतलब चीज जो अभी इन्होंने कर दी है चेंज कर दी है। यहाँ पे बहुत कुछ नया कर दिया है। अभी मैं सिलेबस में भी बात करूंगा जो हमारे Tally ERP 9 का सर्टिफिकेशन कोर्स होने वाला है, तो वहां पे भी देखेंगे कि कितना कुछ हमारे लिए चीजें नहीं आएंगी। अब एक क्वेश्चन बहुत कॉमन आता है कि आपको Tally ERP 9 करना चाहिए या tally prime करना चाहिए, दोनों सर्टिफिकेशन कोर्स अवेलेबल है। मैं पर्सनली रिकमेंड करता हूँ आने वाले अभी वन एंड टू ईयर्स तक आप पहले Tally ERP 9 करिए, फिर tally prime करिए। उसका सबसे बड़ा बेनिफिट आप समझिए, Tally ERP 9 जब आप कर लेंगे ना तो आपको नॉलेज हो जाएगी एग्जिस्टिंग सॉफ्टवेयर की। Tally ERP 9 software क्या है कि अभी बहुत टाइम से चला आ रहा है, तो कंपनीज जो है एकदम स्विच नहीं करेंगी tally prime के ऊपर, क्योंकि tally prime एकदम नया आ गया। सो बहुत सारी कंपनीज जो क्लाइंट, अगर आप अपनी प्रैक्टिस स्टार्ट कर रहे हैं, क्लाइंट का डेटा आएगा तो वहाँ पे बहुत सारा डेटा आपका Tally ERP 9 पे होगा। सो इनिशियली आपको दोनों पे ऑपरेट करना रहेगा। तो आने वाला जो वन एंड हाफ ईयर है ना, तो वहाँ पे ना मैक्सिमम अभी आपके पास क्लाइंट्स ERP 9 के भी होंगे, बट थोड़े से भी जो बड़े क्लाइंट होंगे जिन्होंने ओरिजिनल वर्जन परचेज किया होगा टैली का और वो ओके हैं, उनके अंडर में एम्प्लॉयज हैं, सो वहाँ पे वो tally prime पे स्विच कर जाएंगे। आपके लिए जॉब अपॉर्चुनिटीज tally prime में भी बहुत आएंगे, क्योंकि अभी tally prime मार्केट में लोगों को नहीं आता है। जब आप अपने रेज्यूमे में tally prime ऐड करेंगे ना तो वहाँ पे आपको बहुत अच्छा बूस्ट मिलेगा, ठीक है। और Tally ERP 9 अगर आप परचेज करते हैं ना तो प्राइम आपको बहुत नॉमिनल फीस पे मिल जाता है। सो दोनों कोर्सेज आप कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें, करेक्ट है। सो अभी यहाँ पे मतलब इस तरीके से डिफरेंसेस तो बहुत है, मेरा पर्सनल ओपिनियन ये रहता है, बाकी ऐसा कुछ नहीं है, आप प्राइम के साथ भी डायरेक्टली जा सकते हैं। अब हमने क्या कर दिया, पहले नहीं था, इसमें बेसिक अकाउंटिंग भी ऐड कर दी है सारी, वो वीडियोस की जर्नल एंट्री कैसे होती है, लेजर कैसे होते हैं, वो सब भी ऐड कर दिया, सो दैट अगर आप कॉमर्स बैकग्राउंड के नहीं है ना तो भी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो यहाँ पे जीएसटी के बारे में भी समझाया गया है। टैली विद जीएसटी अलग चीज हो जाती है, GST certification course completely different चीज होती है। जब कोई भी कहता है टैली विद जीएसटी तो उसका मतलब होता है टैली सिखाया जाएगा जिसमें जीएसटी का अकाउंटिंग ट्रीटमेंट सिखाया जाएगा। तो ये जितने भी टैली के कोर्सेज हैं, चाहे ERP 9 है चाहे वो tally prime है, उनके अंदर ना जीएसटी के बारे में सिखाया है, जीएसटी का अकाउंटिंग ट्रीटमेंट सिखाया है। बट अगर आप जीएसटी के rules, regulations, registration, return filing वो सब सीखना चाहते हो तो उसके लिए जीएसटी जो हमारा एडवांस सर्टिफिकेशन कोर्स है वो रेलेवेंट है। अब मैं बात करता हूँ यहाँ पे हमारे सिलेबस की, हम क्या-क्या कवर करने वाले हैं और tally prime के अंदर क्या मेजर पार्ट्स हैं हमारे। एक टैक्सेशन, इससे रिलेटेड जीएसटी टीडीएस से रिलेटेड अकाउंटिंग, इन्वेंट्री और पेरोल, इन सब के बारे में हम अभी देखते हैं। तो सबसे पहले बात आती है अकाउंटिंग में। जब हम बात कर रहे हैं ना अकाउंटिंग की, कि अकाउंटिंग के अंदर क्या है, तो इसमें हम यहाँ पे सबसे पहले समझेंगे ग्रुप्स के बारे में। अकाउंटिंग में जर्नल एंट्री समझेंगे, वाउचर क्रिएट करना समझेंगे, लेजर क्रिएट करना समझेंगे और ये समझेंगे कि कैसे उनको ग्रुप्स के अंदर डिवाइड कर सकते हैं। लेजर्स बनाएँगे, वाउचर्स क्रिएट करना समझेंगे। कॉस्ट कैटेगरीज ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कॉस्ट अकाउंटिंग का काम करना चाहते हैं ना, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में काम करना चाहते हैं, या आप सीएमए स्टूडेंट है जो कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट कर रहे हैं, आपके लिए कॉस्ट कैटेगरीज बहुत इंपॉर्टेंट है। कॉस्ट सेंटर, अगर आपके पास एक से ज़्यादा ऑप्शंस हैं, मतलब आपके अलग-अलग लोकेशंस हैं, तो वहाँ पे आप इनका यूज़ करके अपने कॉस्ट मैनेजमेंट, अलग-अलग प्रोडक्ट की कॉस्ट कैसे निकाल सकते हैं, उनको अलग-अलग कैटेगरीज में कैसे डिवाइड कर सकते हैं, पूरा इन्वेंट्री का और इसका यहाँ पे आपको सीखने को मिलेगा। बजट प्रिपेयर करना, आप अपनी कंपनी का ये, आप कहीं पे जॉब कर रहे हैं तो कंपनी को क्या होता है, बजट प्रिपेयर करना होता है इनिशियली कि कितना बजट है, क्योंकि ओवर द टाइम उनको देखना होता है ना कि हमारा बजट इतना था कि फिर उससे हमारा मैच कर रहा है नहीं कर रहा है, कितना खर्चा ज़्यादा हो गया कम हो गया, ये सारी चीज़ें यहाँ पे आएंगी। मैं बहुत लाइटली ओवरव्यू दे रहा हूँ आपको, ठीक है। बाकी तो सिलेबस में तो पूरा इन डेप्थ कवर होगा ही होगा, अगर एक एक चीज़ अभी कवर करने लग जाऊंगा तो वन एंड हाफ आवर लग जाएंगे कम से कम। स्टॉक ग्रुप, अभी क्या होता है कि आपने कोई सामान खरीदा, ठीक है, उसको ग्रुप्स में डिवाइड करना। लाइक आप किसी कंपनी में काम कर रहे हो या आपके पास कोई क्लाइंट है, बड़ा क्लाइंट है, आप उनके लिए बुक कीपिंग का काम कर रहे हो, उनके अकाउंट्स आप प्रिपेयर कर रहे हो। और उनके पास क्या है, टीवी भी आते हैं, एक इलेक्ट्रॉनिक शॉप का ले लेते हैं, टीवी भी आते हैं, फ्रिज भी आते हैं और उनके पास एसी भी आते हैं, तीन प्रोडक्ट ही मान के चलते हैं। टीवी सैमसंग सोनी का भी आता है, वीडियोकॉन का भी आता है, ऐसे पांच छह ब्रांड का आता है। तो आप उनको कैटेगराइज कर सकते हो, ग्रुप बना सकते हो। टीवी का एक ग्रुप हो गया जिसके अंदर स्टॉक सारा मैनेज हो रहा है, सोनी का अलग हो रहा है, सैमसंग का अलग हो रहा है, वीडियोकॉन का अलग। ऐसे ही आपने फ्रिज बनाया, उसमें एलजी का, सैमसंग का, उनके सबके स्टॉक अलग अलग चल रहा है। ऐसे आप उनके ग्रुप्स कैसे बना सकते हो, उनके अंदर आइटम्स कैसे लिस्ट कर सकते हो, मॉडल जैसे सोनी का टीवी हो गया, सोनी का ब्रेवियो हो गया, फिर उसके जो भी अभी जिसके भी आते हैं वो सब चीज़ें।
उनकी कैटेगरीज डिफाइन कर सकते हो। यूनिट, कोई सामान आपका पर यूनिट हो सकता है, लाइक पीस में, कोई किलो में हो सकता है, कोई लीटर में हो सकता है, तो वो सब। और किसी अच्छी बड़ी कंपनी जिसकी एक से ज़्यादा गोडाउन है तो वो भी सीखेंगे कि उन गोडाउन को कैसे मैनेज करना है। तो मतलब ये जो चीज़ें सीखेंगे ना, आप अच्छे से सारी इन्वेंट्री मैनेज कर सकते हो और एक अच्छी कंपनी में अच्छे लेवल पे भी वर्क आप कर सकते हो। डिटेल में समझेंगे इन चीज़ों को। और जैसे स्लाइटली सा आपको पहले था कि जो टैली की वीडियो थी ना, कि उस पर हम की जो प्रेस करते थे वो प्रॉब्लम आती थी, तो tally ERP nine prime पे वो भी प्रॉब्लम सॉल्व होगी। आपको स्क्रीन पे ही अभी कीज भी डिस्प्ले होती रहेंगी जब सिखाते हैं तब, जो स्टूडेंट ERP 9 जिन्होंने करा है उनको बता रहा हूँ। बहुत नॉमिनल सा एक इशू था आपका, वैसे क्लियर हो जाता था, बट फिर भी। पेरोल, पेरोल क्या होता है, जब आप कंपनी में काम करते हैं ना, मतलब आप अकाउंट्स प्रिपेयर कर रहे हैं तो वहाँ पे एम्प्लॉयज होंगे, एम्प्लॉय का रिकॉर्ड मेंटेन करना एक बहुत बड़ा काम हो जाता है। सो वो उसमें कंपनी के लिए ना बहुत बड़ा टास्क होता है और लोगों को इसके बारे में नॉलेज नहीं भी होती है। सो यहाँ पे अभी क्या होगा, जब आप पेरोल के बारे में भी जान पाएंगे कि एम्प्लॉय कितनी कैटेगरीज के एम्प्लॉय हैं, अलग-अलग कैटेगरीज के आप कर रहे हो, किसी भी तरह से आप डिवाइड कर सकते हो, लाइक लेबर वर्क करने वाले अलग हो गए, अकाउंटिंग डिपार्टमेंट के अलग हो गए, ऐसा भी कर सकते हो अलग-अलग तरीके से। उनके ग्रुप बना सकते हो, एम्प्लॉयज की पूरी लिस्ट बना सकते हो, उनकी अटेंडेंस अपलोड कैसे करना है कि उन्होंने मंथ में कितनी अटेंडेंस उनकी आई, ताकि उसके हिसाब से सैलरी कैलकुलेट हो जाए, और उनका पे हेड्स पेमेंट वगैरह का, तो मतलब पूरा पेरोल का मैनेजमेंट, कौन एम्प्लॉयज है, किस कैटेगरी का एम्प्लॉयज है, उनकी सैलरी क्या है, कितनी अटेंडेंस करी, कितनी छुट्टी की उनकी लीव कट होनी है, वो सब कैलकुलेशंस यहाँ पे हो जाएंगी। टैक्सेशन, टैक्सेशन में जीएसटी, टीडीएस, टीसीएस, इन तीनों के बारे में अकाउंटिंग ट्रीटमेंट इनका समझेंगे कि जीएसटी का अकाउंटिंग ट्रीटमेंट क्या है और उसका बेसिक जीएसटी क्या होता है, कितने तरीके के होते हैं, वो सब भी टैली के अंदर ही आपका कवर हो जाएगा। टीडीएस, टीसीएस भी इसमें कवर होगा। अब बात आती है जीएसटी रिटर्न। आप कहोगे कि सर अभी तो आप कह रहे थे कि जीएसटी रिटर्न का सेपरेट कोर्स है, हाँ यहाँ पे भी मैंने मेंशन किया। यहाँ पे जो जीएसटी का रिटर्न का पार्ट है ना, जीएसटी आर 1, 2 और 3 भी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब मैं पर्सनली हमेशा मान के चलता हूँ कि डायरेक्टली टैली से आप रिटर्न फाइल मत करिए, ठीक है। बहुत सारे रीजंस हैं, अभी मैं ओपन प्लेटफॉर्म पे, क्योंकि ये वीडियो यूट्यूब पे भी आने वाली है तो नहीं शेयर करूंगा, बट बहुत सारे रीजंस होते हैं। मैं प्रेफर करता हूँ कि टैली से डायरेक्टली अपलोड मत करिए। बेटर क्या होता है, डेटा मेंटेन करिए, उससे टैली का जो डेटा है ना उसको रिपोर्ट जनरेट कर लीजिए, G S T R 1, 2 और 3 भी उससे जनरेट करना सीखो, अपलोड मत करो बस उससे, ताकि रिपोर्ट जनरेट हो जाए ना, उसमें जो भी चेंजेस करने हैं वो करके फिर उसको मैनुअली आप अपलोड करके उस पर पोर्टल पे अपलोड करके रिटर्न फाइल कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो हम सीखेंगे टैली के अंदर, इन रिपोर्ट्स को चेक करना सीखेंगे जो टैली से होती है, और कैसे उसको किस कॉलम में क्या डेटा आना चाहिए, पोर्टल पे डायरेक्टली पोर्टल पे कैसे करें, रजिस्ट्रेशन कैसे करें, जीएसटी के रूल्स रेगुलेशन एडवांस लेवल के, वो सब हमारा जीएसटी सर्टिफिकेशन में कवर हो जाता है।
अदर टॉपिक्स काफ़ी important topics interest calculation price level batches bank reconciliation bank reconciliation तो पता होगा आपको लाइक like, मेरे अकाउंट बुक के हिसाब से कुछ और बैलेंस आ रहा है और बैंक का बैलेंस कुछ और आ रहा है जो पासबुक में बैलेंस आ रहा है। उनको रिकनसाइल करना ये बड़ी कंपनीज़ में और छोटी कंपनी में भी बहुत बड़ा काम होता है क्योंकि डिफरेंस हमेशा आता ही आता है बहुत सारे रीजंस होते हैं उसके। चेक प्रिंटिंग मतलब इसमें समझेंगे कि कैसे ना अपने इसमें कवर कर लेते हैं हम टैली में कैसे कमांड दे सकते हैं टैली के अंदर ही। लाइक आपने किसी से परचेज करा या किसी को सेल करा, अभी परचेज करा आपने, आप उसकी एंट्री लिखोगे टैली में रिकॉर्ड करोगे, वहीं कमांड दे दो और अपना ब्लैंक चेक प्रिंटर में रखिए, उस पर वो ऑटोमेटिकली प्रिंट होके आ जाएगा। मतलब आपको मैनुअली पूरा चेक फिल करने की ज़रूरत नहीं है, साइन तो करने पड़ेंगे। <laughs> ठीक है, बाकी पूरा का पूरा चेक फिल होके आ जाएगा कि जैसे लिखा होता है ना पे किसको करना है तो उसका नाम, डेट आ जाएगी, उसकी अमाउंट, वो सब चीज़ें इसमें ऑटोमेटिकली आ जाएँगी। इनवॉइस प्रिंटिंग, इनवॉइस कैसे जनरेट करना है, उसको प्रिंट की कमांड कैसे देनी है, इनवॉइस कैसे मैनेज करनी है, और इनवॉइस ऑन एमआरपी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। क्या होता है अभी प्रैक्टिकली अगर बात करें ना, एमआरपी पे प्रोडक्ट सेल होता है या मतलब एक प्राइस फिक्स होता है, वहाँ पे आपने डिस्काउंट भी दे दिया तो भी ठीक है, प्राइस फिक्स है। अभी हम कस्टमर को क्या कहते हैं, जो फाइनल प्राइस पे डिस्कशन होता है, लाइक मैं सेलर हूँ, आप मेरे पास आए, आप मैंने आपको कहा हज़ार रुपये का दूँगा, आपने कहा कि नहीं हज़ार का नहीं मुझे नौ सौ रुपये का चाहिए, फिर हमारे बीच में सेटलमेंट हो गया नाइन हंड्रेड का। अभी इनवॉइस मुझे रेज करनी है नाइन हंड्रेड की, नाइन हंड्रेड के अंदर जीएसटी इंक्लूड है, टैक्स इंक्लूड है। रिवर्स कैलकुलेशन मैनुअली करने बैठूँगा तो कितना टाइम लग जाएगा ना, यहाँ पे ऑटोमेटिक हो जाएगी। वहाँ पे जैसे आप 900 एंटर करोगे ना, टैली अपने आप रिवर्स कैलकुलेशन करके पूरी इनवॉइस जनरेट कर देगा। फॉर एग्जाम्पल रफली एक फिगर बोल रहा हूँ, 850 का गुड्स हो गया, 50 का जीएसटी हो गया, 900 आपकी टोटल इनवॉइस वैल्यू होगी। तो ये पूरा यहाँ से सिखा देगा। बिल वाइज डिटेल्स मेंटेन करना भी आपको आ जाएगा और बुक्स का फाइनलाइजेशन भी आ जाएगा। तो देखो ये चीजें हैं, थोड़ा सा वेरी कर सकता है डिपेंडिंग ऑन द कोर्स की, जब हम पढ़ा रहे होंगे उस टाइम पे कुछ लगेगा कि नहीं ओके है, ये हेड हमारा कहीं कवर हो गया तो ओके है। ये बहुत सारी चीजें हमें ओवर द टाइम लगती हैं कि चलो ये भी ऐड कर देते हैं, ये चीज़ भी आनी चाहिए, तो वो चीज़ें भी इसमें सिखाई जाएँगी। और डेफिनेटली इसमें सर्टिफिकेट आपको मेरी तरफ से मिलेगा। पढ़ाएँगे कौन? मनीष गुप्ता सर, ठीक है। सो वो आपको पढ़ाएँगे, उनका बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है, मतलब मोर देन 25 ईयर्स उनका टैली के अंदर एक्सपीरियंस है, तो एक्सपर्टाइज है बहुत अच्छे से। सो उनको ना मतलब वो आपको बहुत ईजी लैंग्वेज में सब चीज़ें समझाएँगे। और मैं क्या करूँगा, मैं आपको सर्टिफिकेट दूँगा। क्यों? क्योंकि बीइंग ए सीए जब सर्टिफिकेट की वैल्यू होती है ना कि एज अ साइन होंगे वहाँ पे चार्टर्ड अकाउंटेंट से आपने पढ़ा है, तो उसकी वैल्यू एक अलग हो जाती है, तो ब्रांड वैल्यू बहुत इंक्रीज हो जाती है आपकी। एक नॉर्मल कहीं इधर उधर से सर्टिफिकेट आपने टैली का कोर्स कर लिया तो वहाँ की उसकी वैल्यू नहीं होती, क्योंकि आप कंपनी में गए, वहाँ पे एम्प्लॉयर के सामने आपने सर्टिफिकेट दिया या आपने सीवी में लिखा, अब आपको भी पता है ना कि कितने इंस्टीट्यूट है, हर कॉलोनी में एक इंस्टीट्यूट है और उसकी वैल्यू पता नहीं अभी कैसी है कि मतलब वहाँ पे कुछ सीखने को मिलता है नहीं मिलता है, ऐसे ही चलते हैं ना इंस्टीट्यूट। तो मेरे माइंड में भी डाउट है, पता नहीं भाई कुछ सीखा होगा नहीं, कहाँ से, कौन सा इंस्टीट्यूट है पता नहीं। लेकिन जब आपने लिखा है कि by CA Piyush Gupta, so मतलब अभी पीयूष गुप्ता को जानते नहीं जानते हैं doesn't matter, but CA तो लिखा है ना, तो वहाँ पे होगा अच्छा किसी सीए से सीखा है, तो मतलब सीए से सीखा है मीन्स आपकी नॉलेज बहुत अच्छी होगी, उन्होंने क्वालिटी मेंटेन करी होगी। डजेंट मैटर मैं पढ़ा रहा हूँ या कोई, क्योंकि सब्जेक्ट एक्सपर्ट आपको पढ़ा रहे हैं, टैली में पढ़ा रहे हैं तो मेरे से ज़्यादा एक्सपीरियंस उनको होगा, तो मनीष सर वो आपको पढ़ाएंगे। सो दैट्स वाई ये सब चीज़ें हैं। बाकी कुछ भी डाउट हो तो आप देखना यूट्यूब पे या कहीं और देख होंगे, क्योंकि ये वीडियो हर जगह अवेलेबल रहेगी। सो डिस्क्रिप्शन में आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो, कॉन्टैक्ट कर सकते हो। ठीक, बाय बाय।